हिमाजिल प्रदेश में जिला बिलासपूर की पहाडियों मिस्थित बहुत ही रमनिक और एतहासिक सौंदर ये सिफरपूर, काला जोहर नामक धार्मिक स्थल है, जहां पर स्नान करने से ने संतान की दमपत्यों को संतान की प्राप्ती होती है। जी हां हम बात कर रहे हैं श्री नैना देवी जी से लगभग 8 किलोमिलर की दूरी पर स्थित काला जोहर मंदिर सरोवर की, जहां पर पिछले दिनों कार्तिक पुर्णिमा की उपलक्ष पर श्रधालू ने डुपकी लगाई, वहीं पर मंदिर में पूजा अर्चना भी की गई इस मंदिर की विशेष्टा यहां है कि यहां दंपत्ती सुभतारों की च्छाओं में जब काला जोहर कुंड में सनान करते हैं तो उन्हें संतान की प्राप्ती होती है और श्रधालू बड़ी दूर दूर से इस तरोवर में सनान करने के लिए विवं दर्शन करने के लिए इस एतिहासिक मंदिर के सेवदार अमरनात का कहना है कि यहां प्राचीन मंदिर सत्यों पुराना है और यहां जो काला जोहर है यहां पर हर समय जल भरा रहता है गर्मियों के दिनों में भी इसका जल सूपता नहीं है और इसमें सनान करने से जहां पर श्रधालू की मनुकाम पूर्ण होती है वही ने संतान दंपत्यों को संतान की प्राप्ती भी होती है उन्होंने कहा कि मंदिर में हर समेश धालूं के लिए चाय पाने की वेवस्था भी और ठहरने की वेवस्था भी की गई है सर्दालू बहुत दूर दूर तो होंदे है रसोई दा कम लंगर हर मोके ते आ रहेंदा चल्दा रहेंदा जी ते बास्ता भी बहुत अच्छी ते रहन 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 दा भी प्रबंदा है दुनिया बहुत दूर दूर तो होंदी है चोवी कांठे भी लंगर दा कम चल्दा रहें आजी जैसे जिना दे बच्चा दा ये लाद नहीं होंदी थे पांच उंकियां पार के बाबाजी फाल पांदे ने हर साल दी तरह सोखना लेकर अंदी दुनिया उना दे लाद हो जान दी आजी